हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? होप आप अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक होने जा रहा है Resolume पे, कि Resolume के अंदर हम लोग जो है पीपीटी, पावर पॉइंट और यूट्यूब हम लोग कैसे प्ले कर सकते हैं। इससे पहले भी मेरा एक वीडियो अपलोड हुआ था यहाँ पर, जिसके अंदर हमने सीखा था कि हम लोग यूट्यूब के अंदर, सॉरी यूट्यूब नहीं, Resolume के अंदर यूट्यूब और पीपीटी जो कैसे प्ले कर सकते हैं। लेकिन उसका मेथड जो था वो कुछ अलग था, जिसके लिए हमें शायद एक तो वीमैक्स जो कि एक पेड सॉफ्टवेयर है, और उसके अलावा हमें ज़रूरत पड़ी थी NDI की। तो NDI की जो हेल्प से हम लोग जो है Resolume के अंदर जो है अपना यूट्यूब एंड जो है पावर पॉइंट प्ले कर सकते थे, और कहीं ना कहीं हमें वहां पर एक सेकंड मॉनिटर की जरूरत भी पड़ती थी। बट आज का मैं वीडियो जो लेकर आया हूँ बिल्कुल फ्री है, आपको इसी के लिए किसी भी पेड सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओनली आप Resolume तो आपने परचेज किया ही है, उसके अलावा आपको किसी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जिस सॉफ्टवेयर की मैं बात करने जा रहा हूँ वो एकदम फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसके जितने भी प्लगइन्स जो हैं वो फ्री हैं, और कहीं ना कहीं आपने वो सॉफ्टवेयर यूज भी किया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे बात करना चाहूंगा कि हम लोग जो है ऑनलाइन मैपिंग क्लासेस जो लेकर आए हैं यूट्यूब पे, तो अगर आप उस, उसमें इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज चैनल को ज्वाइन करें। नेक्स्ट वीक संडे से हमारी जो है रेगुलर क्लासेस, जो ऑनलाइन क्लासेस मेंबर्स के लिए जो है वो शुरू होने जा रही है, और हर वीक जो है डेली एक से दो घंटे का जो है लाइव सेशन होगा। तो उसके अंदर हम आपस में बात कर सकते हैं, हम एक दूसरे से जिस टॉपिक पे भी हम लोग उसको टॉपिक पे बात करना चाहें वो क्लियर कर सकते हैं, और आप हमसे जुड़ सकते हैं पर्सनली। तो चलिए बिना किसी वीडियो के देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। तो मैं यहाँ आ गया हूँ अपनी होम स्क्रीन पे, यहाँ मैंने Resolume ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं जिस सॉफ्टवेयर की, वो सॉफ्टवेयर है ओबीएस। बेसिकली आपने हर किसी ने वो सॉफ्टवेयर यूज किया होगा, ऐसा नहीं है। तो आज हम बात करेंगे ओबीएस पे कि हम लोग ओबीएस से कैसे जो है सिंपल वे के अंदर जो है कोई भी विंडो कैप्चर कर सकते हैं, वो भी एक सिंगल लैपटॉप से। और कहीं ना कहीं जो NDI की स्टेबल, वो स्टेबल नहीं था प्रॉपर तरह से, तो उसके अंदर प्रॉब्लम्स आ सकती थी, कुछ फीचर्स ऐसे थे कभी वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा, तो उसमें थोड़ा सा ये दिक्कत आती थी। यहाँ आपको किसी भी चीज की जरूरत नहीं है, ना आपको इंटरनेट कनेक्शंस की जरूरत पड़ेगी, ना किसी और चीज की जरूरत पड़ेगी।
तो यहाँ पर हम लोग एक जो है ओबीएस का वर्चुअल कैमरा जो यूज करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको छोटा सा एक हिंट देता हूँ वर्चुअल कैमरे के लिए बारे में। तो यहाँ पर मैं जो है ओबीएस ओपन करता हूँ। तो बेसिकली वर्चुअल कैमरा क्या होता है? वर्चुअल कैमरा होता है जो हमारा जो लैपटॉप है उसका जो एक कैमरा है, जिसको हम लोग जो वेब कैम होते हैं हमारा जो, उसी कैमरे को हम लोग वर्चुअल कैमरे में कन्वर्ट करेंगे। तो उसकी हेल्प से कि वो कैप्चर क्या कर रहा है, मतलब हम जो है वो जो हमारा जो वेब कैम है उससे हम लोग जो है हमारा जो वर्चुअल कैमरे की जो वर्चुअल इसकी सॉरी ओबीएस की जो है वो हम लोग उसको वर्चुअल तरीके से उसको उसकी जो स्क्रीन है उसको कैप्चर करेंगे, देन हम लोग उसको लेके जाएंगे रेजोल्यूम के अंदर। तो सिंपल सा प्रोसेस है, कोई बहुत लंबा चौड़ा नहीं है, जिसके लिए हमें एक जो छोटे से सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ने वाली है। यहाँ पर जो है ओबीएस वर्चुअल कैम, यहाँ पर ओबीएस जो वर्चुअल कैम है इसकी हमें जरूरत पड़ने वाली है। तो सिंपल आप गूगल पे जाएं, ओबीएस वर्चुअल कैम सर्च करें एंड यहाँ से गो टू डाउनलोड, सिंपली आपके पास में ये डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपको डाउनलोड करने की जरूरत मुझे नहीं है। यहाँ पर मैं अपने चैनल का ही जो है यूट्यूब ओपन करके बैठा हूं। यहाँ पर मैंने ओपन किया है यूट्यूब और उसके बाद हम लोग चीते हैं डायरेक्ट उसको इंस्टॉल कर लेना है और डायरेक्ट चलते हैं हम लोग ओबीएस के अंदर। तो ओबीएस के अंदर जैसे हम लोग इंस्टॉल कर लेंगे, देन उसके बाद हमने यहाँ आना है, यहाँ प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है, देन यहाँ पर हमने विंडो कैप्चर करना है। ठीक है, तो जैसे विंडो कैप्चर पे क्लिक करता हूं तो यहाँ मैं ओके कर देता हूं। ओके करने के बाद जो जो मेरे पास विंडो ओपन होगी, अभी यहाँ मैंने बैक बैकग्राउंड के अंदर दो विंडो ओपन की हुई है। नंबर एक, मेरे पास एक पावर पॉइंट है, स्लाइड्स है कुछ, और यहाँ पर मैंने पावर पॉइंट की स्लाइड्स को ओपन किया हुआ है। सेकंड मैं बात करूं तो मैंने जो है अपना एक यूट्यूब का चैनल यूट्यूब जो है ओपन किया हुआ है गूगल क्रोम के अंदर। तो आप यहाँ पर कोई जरूरी नहीं है कि आपने यूट्यूब ही ओपन करना है, आप यहाँ पर कुछ भी ओपन कर सकते हैं। चाहे आप गूगल क्रोम से कुछ ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हो या कुछ देना चाहते हो, आप सब कुछ इनपुट दे सकते हैं। सेकंड, चलिए इनपुट में यहाँ जाते हैं। यहाँ पर आपके पास विंडो पूछ रहा है आपसे कि विंडो आपके पास कौन सी चाहिए आपको, कि क्रोम की विंडो चाहिए या आपके पास यहाँ पर सॉरी अगर मैं पावर पॉइंट की विंडो लेता हूं तो अगर आपके पास पावर पॉइंट की विंडो आपको कौन सी विंडो चाहिए, तो यहां से मैं एक बार इसको ओके करता हूं। यहां पर दोनों विंडो आएगी। यहां से मैं अगर इसको डिलीट करके दोबारा री इंस्टॉल करूं, प्लस पे क्या है, विंडो कैप्चर, ओके, तो यहाँ पर मेरे पास जो है पावर पॉइंट की विंडो भी आ गई है, देन मेरे पास क्रोम की विंडो भी आ गई है। अगर आपका, आप चाहते हैं कि आप इनको बार-बार ऐसा ना करें तो सबसे पहले आप है कि ये विंडो कैप्चर है जो आप दो बार इंस्टॉल कर लें यहाँ पर। तो एक में आप पावर पॉइंट रख लें, दूसरे के अंदर आप जो है अगर आपका यूट्यूब वगैरह चलाना है तो वो रख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग यहाँ पर पावर पॉइंट की। तो पावर पॉइंट को मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर आप कर्सर और जो इसका ऑडियो और कर्सर आप इसको यूज करना चाहते हो देन ओके. ओके करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे थोड़ा जूम होके आ रहा है, तो इस पे राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर ट्रांसफॉर्म में जाएंगे एंड यहाँ फिट टू स्क्रीन कर देंगे। तो आपके पास ये देखेंगे कि स्क्रीन जो है पूरा का पूरा जो है पावर पॉइंट की जो आपने विंडो ओपन की थी वो यहाँ पर आ चुकी है। अब बात करेंगे Resolume में। यहाँ Resolume में जाता हूं मैं। यहाँ Resolume में जाने के बाद में यहाँ पर आप सोर्स में जाने के बाद यहाँ से OBS virtual camera जो है यहाँ कनेक्ट कर लेंगे लाइक दिस, ठीक है। तो आपके पास कुछ इस टाइप की विंडोज ओपन होगी वर्चुअल में, सॉरी Resolume के अंदर, ठीक है। तो ये आपके पास क्लियर हो गया। देन उसके बाद आपने यहाँ स्टार्ट वर्चुअल कैमरे पे क्लिक करना है। तो जैसे आप स्टार्ट वर्चुअल कैमरे पे क्लिक करते हैं तो आप Resolume के अंदर देखेंगे कि जो मेरी विंडो यहाँ पर वर्चुअल सॉरी OBS के अंदर कैप्चर हो रही है वो विंडो मेरी यहाँ पर मेरे जो है Resolume की स्क्रीन पे आ गई है, शो हो गई है। तो अब यहां से विंडोज जितनी मर्जी आप उसको कहाँ चाहते हैं, सेंटर स्क्रीन में, साइड विंग्स वगैरह में, वो आप कर सकते हैं, जैसे कि आप पहले भी करके करते आ चुके हैं। इस पे कोई इफेक्ट आप अप्लाई करना चाहते हो कर सकते हैं। तो सिंपली जो मेरा जो है वो पावर पॉइंट है जो है Resolume के अंदर आ गया है। सिंपली तरीके से, कोई कैप्चर नहीं है, कोई NDI यूज नहीं किया, कुछ भी हमने यूज नहीं किया, लाइक दिस आ गया। अब अगर मैं यहां से इस पावर पॉइंट की जगह पर यहां पर मैं क्या करता हूं जो है क्रोम यूज करता हूं। अगर मैंने जैसे क्रोम यूज किया बट मुझे क्रोम यहां पर शो करना पड़ेगा, मतलब हाईलाइट होना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। उस, उसके बाद अगर मैं OBS पे जाता हूं तो यहां पर मेरे पास जो है ये देखिए मेरा जो है यूट्यूब जो है प्ले हो चुका है और सिंपली मेरा जो है यूट्यूब Resolume के अंदर भी प्ले हो चुका है। अगर यहां पर आज Resolume को अगर आप मिनिमाइज करके इस विंडो को जो है क्रोम के अंदर डायरेक्ट आप कुछ भी करें, इस क्रोम को अगर आप खोल के ओपन करके आप अगर इसके अंदर फुल स्क्रीन में वर्चुअल अपना यूट्यूब चलाना चाहते हैं, फेसबुक चलाना चाहते हैं, आप कुछ भी एनीथिंग इस पे प्ले करना चाहते हैं क्रोम के अंदर, तो आप कर सकते हैं, सिंपल तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको Resolume के अंदर कुछ भी प्ले करना है, कुछ भी का मतलब कुछ भी, अगर जो आपके लैपटॉप की विंडो पे प्ले हो सकता है तो वो अगर कुछ भी प्ले करना हो, चाहे वीएलसी प्लेयर में कुछ प्ले करना हो, विंडो मीडिया प्लेयर में कुछ प्ले करना हो, कुछ भी आप विंडो पे अगर आपके लैपटॉप की स्क्रीन पे प्ले करना हो तो आप इस तरीके से सिंपल वे के अंदर जो है Resolume के अंदर इसको कैप्चर कर सकते हैं, जिसके लिए आपको किसी भी जो है NDI की या आपको इंटरनेट की किसी भी चीज की जरूरत नहीं पड़ने वाली। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो हम लोग लेके आते रहेंगे। बने रहे वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।